हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि सभी सेलेक्टेड क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर एग्जामों के अंदर पूछे जा चुके हैं दोस्तों। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को। और ये वीडियो का चौदहवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी हम तेरह पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पर जाके देख सकते हैं। और अभी तक आपने study read out चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिए दोस्तों। और दोस्तों वीडियो के अंत में हमें बताना दोस्तों आपके 50 में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए दोस्तों, और आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, सैनिकों की देवी किस देवी को कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तनोटिया माता को कहा जाता है सैनिकों की देवी के नाम से। नेक्स्ट है, सागवान रोपण हेतु सबसे उपयुक्त जिले हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, बांसवाड़ा और उदयपुर जिला है सागवान रोपण हेतु उपयुक्त जिले। नेक्स्ट है, सहकारी साख समिति का ढांचा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, त्रिस्तरीय ढांचा है सहकारी साख समिति का। नेक्स्ट है, राजस्थान जननी शिशु सुरक्षा योजना कब प्रारंभ की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, 12 सितंबर 2011 ईस्वी को शुरू की गई थी राजस्थान राज्य में जननी शिशु सुरक्षा योजना। नेक्स्ट है, पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था कब प्रारंभ की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में शुरू की गई थी राजस्थान राज्य में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था। नेक्स्ट है, झींगा गणगौर किस शहर की प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उदयपुर शहर की प्रसिद्ध है झींगा गणगौर। नेक्स्ट है, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता थे। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अत्रि कवि थे कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान में कहां से मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का शुभारंभ किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सूरतगढ़ से प्रारंभ की गई है मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की जो वह जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, कुशाल सिंह था जिन्होंने अंग्रेजों और जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित किया था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में। नेक्स्ट है, air air force flying college है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जोधपुर जिले में स्थित है air force flying college. Next है, निम्न में से कौन सा जिला बीकानेर संभाग में नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नागौर जिला नहीं है बीकानेर संभाग में। इसके अलावा हनुमानगढ़, श्रीगंगानगर, चूरू ये तीनों जिले ही बीकानेर संभाग में स्थित है। नेक्स्ट है, गांव-गांव खेजड़ी गांव-गांव गोगो कहावत में जिस संत का संबोधन होता है वे किस जिले में जन्मे हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चूरू जिले में जन्मे हैं गोगा जी और उनके लिए कहावत है गांव-गांव खेजड़ी गांव-गांव गोगो। नेक्स्ट है, सहरिया जनजाति का मुखिया को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कोतवाल कहते हैं सहरिया जनजाति के मुखिया को। नेक्स्ट है, खुमान रासो के रचयिता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, दलपति विजय है खुमान रासो के रचयिता। नेक्स्ट है, मारवाड़ के किस शासक को हसमत वाला बादशाह कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मालदेव को कहा जाता है हसमत वाला बादशाह। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम वन नीति घोषित की गई, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सन 2010 ईस्वी के अंदर घोषित की गई थी प्रथम वन नीति। नेक्स्ट है, युद्ध में जाते समय योद्धाओं द्वारा किस रंग की विशेष पगड़ी पहनी जाती थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, केसरिया रंग की विशेष पगड़ी पहनी जाती थी युद्ध में जाते समय योद्धाओं के द्वारा। नेक्स्ट है, भारतीय संसद में राजस्थान के कुल कितने सांसद है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनकी संख्या 35 है। नेक्स्ट नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रति मेवाड़ के महाराणा की क्या नीति थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अंग्रेजों को सहयोग की नीति थी मेवाड़ के महाराणा की नीति अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। नेक्स्ट है, राजस्थान की कौन सी जनजाति बंदर के मांस का प्रयोग करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कथोड़ी जनजाति है जो कि बंदर के मांस का प्रयोग करती है। नेक्स्ट है, सही परियोजना उदयपुर के किस तहसील में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उदयपुर की कोटड़ा तहसील में स्थित है सही परियोजना। नेक्स्ट है, सांबर झील का अपुहा क्षेत्र कितने वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 500 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है सांबर झील का अपुहा क्षेत्र। नेक्स्ट है, राजस्थान का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बोरकुंड है सबसे दक्षिणी बिंदु राजस्थान का। नेक्स्ट है, राजस्थान में नदियों के कुल कितने त्रिवेणी संगम बनते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुल मिलाकर चार त्रिवेणी संगम बनते हैं नदियों के। नेक्स्ट है, जेत सागर झील राजस्थान के किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बूंदी जिले के अंदर स्थित है जेत सागर झील। नेक्स्ट है, लाख का काम सर्वाधिक राजस्थान के किस जिले में किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जयपुर जिले में किया जाता है लाख का काम सर्वाधिक। नेक्स्ट है, राजस्थान का पहला सफेद सीमेंट का कारखाना कहाँ खोला गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, गोटन में खोला गया है सफेद सीमेंट का कारखाना। नेक्स्ट है, हरियाणा के साथ राजस्थान की कुल कितनी सीमा लगती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बारह सौ बासठ सीमा लगती है हरियाणा के साथ और राजस्थान की। नेक्स्ट है, अरंडी उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तीसरा स्थान है अरंडी उत्पादन में। नेक्स्ट है, राजस्थान का ताजमहल किसे कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जसवंत थड़ा को कहा जाता है राजस्थान का ताजमहल। क्वेश्चन है, केला पानी तीर्थ स्थल स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बांसवाड़ा में स्थित है केला पानी तीर्थ स्थल।
नेक्स्ट है, शाही जामा मस्जिद जो बारह जिले में स्थित है किसके समय की बनाई हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से औरंगजेब के समय की बनाई हुई है शाही जामा मस्जिद जो कि बारह जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, दिल्ली के लाल किले की तर्ज पर बना हुआ राजस्थान का किला है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नाहरगढ़ किला जो कि बारह जिले में स्थित है। यह किला दिल्ली के लाल किले की तर्ज पर बना है। नेक्स्ट है, बजरंग पशु मेला लगता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द अ व स दोनों, मतलब बाड़मेर और भरतपुर इन दोनों स्थानों पर लगता है बजरंग पशु मेला। नेक्स्ट है, बाटाडू का कुआं जिसे रेगिस्तान का जल महल कहते हैं किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बाड़मेर जिले में स्थित है बाटाडू का कुआं। नेक्स्ट है, साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए केलादेव अभ्यारण्य प्रसिद्ध है साइबेरियन सारस के लिए। नेक्स्ट है, फड़ चित्रण के लिए विश्व विख्यात है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए शाहपुरा विश्व प्रसिद्ध है फड़ चित्रण के लिए। नेक्स्ट है, राज्य की प्रथम लोकतांत्रिक सरकार का गठन किस रियासत में किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए शाहपुरा रियासत में किया गया था प्रथम लोकतांत्रिक सरकार का गठन। नेक्स्ट है, रामपुरिया हवेलियां किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बीकानेर जिले में स्थित है रामपुरिया हवेली। नेक्स्ट है, बावड़ियों का शहर कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब बूंदी को कहा जाता है बावड़ियों का शहर। नेक्स्ट है, नवल सागर, फूल सागर, जेत सागर, हिंडोली का तालाब, गुडा बांध किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ये सभी बूंदी जिले में स्थित है, जिनके नाम है नवल सागर, फूल सागर, जेत सागर, हिंडोली का तालाब और गुड्डा बांध। नेक्स्ट है, हनुमान जी का डाडी विग्रह स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सालासर हनुमान जी चूरू में स्थित है डाडी मूछ युक्त विग्रह। नेक्स्ट है, भंडारेज की बावड़ियाँ किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब दौसा जिले में स्थित है भंडारेज की बावड़ियाँ। नेक्स्ट है।
दौसा तहसील के लवाण गांव किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दरिया बनाने के लिए प्रसिद्ध है लवाण गांव दौसा तहसील के। नेक्स्ट है, पहाड़ों की नगरी के उपनाम से विख्यात है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, डूंगरपुर विख्यात है पहाड़ों की नगरी के उपनाम से। नेक्स्ट है, डूंगर डूंगरपुर में एक थम्बिया महल का निर्माण किसने करवाया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, महारावल शिव सिंह ने करवाया था एक थम्बिया महल का निर्माण। नेक्स्ट है, करौली का मदन मोहन जी का मंदिर किस संप्रदाय का है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गौड़ीय संप्रदाय से संबंधित है मदन मोहन जी का मंदिर। नेक्स्ट है, जयपुर के बनारस के नाम से प्रसिद्ध है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गलताजी तीर्थ प्रसिद्ध है जयपुर के बनारस के नाम से। नेक्स्ट है, स्वर्ण नगरी नाम से जाना जाने वाला शहर है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से जैसलमेर को जाना जाता है स्वर्ण नगरी के नाम से। नेक्स्ट है, राजस्थान की सबसे अंत में बनी रियासत है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, झालावाड़ रियासत है जो कि सबसे अंत में बनी रियासत है।